हेलो फ्रेंड्स, हमारा चल रहा था क्लास ट्वेल्थ का अनसोल्ड। लास्ट वीडियो में हमने चार क्वेश्चन कवर कर लिए थे इंपॉर्टेंट, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जो आज का हमारा क्वेश्चन है दो, वो है तो शॉर्ट नोट लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें से जो एक क्रॉस है वो हमेशा आता है और जब भी क्रॉस आता है तो बच्चे क्रॉस कर नहीं पाते हैं या फिर कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि इसमें क्रॉस के जो गैमेट्स होते हैं वो ओपन करके दिखा देता है एग्जामिनर, तो इस वजह से क्या है स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज मैं आपको एक क्रॉस कराऊंगी और एक क्वेश्चन है हरित क्रांति किसे कहते हैं तथा इसके जनक का नाम बताइए। ये तो most very very most important question है, हमेशा आता है कि हरित क्रांति किसे कहते हैं। ये वन मार्क्स से डेफिनेशन भी आ जाती है और इसके जनक का नाम बताइए, ये तो आपका हमेशा आता ही है वन मार्क्स में। आप अनसोल्ड उठा के देखोगे, लास्ट से लास्ट ईयर का भी उठा के देखना, तो उसमें हरित क्रांति का क्वेश्चन हमेशा पूछा होगा। ठीक, तो आज का जो क्रॉस है मैं बताती हूँ कि एक पुरुष पुरुष 44 प्लस एक्स वाई का संकरण एवं महिला 44 प्लस एक्स आई से कराया जाता है। मीन्स जो मेल होते हैं उनके गैमेट्स को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स वाई से, ठीक, और फीमेल के किससे करते हैं, एक्स एक्स से, ठीक। तो 44 ये क्रोमोसोम की संख्या है, टोटल 46 होते हैं क्रोमोसोम। आपको इतना तो पता होगा कि क्रोमोसोम जो होते हैं 23 पेयर होते हैं, एक पेयर में दो क्रोमोसोम हो गए तो टोटल कितने हो गए 46। तो पुरुष के क्रोमोसोम बताए हैं इन्होंने 44 प्लस एक्स वाई का संकरण महिला 44 प्लस एक्स एक्स से कराया जाता है, तो इनसे प्राप्त संतानों का लिंग निर्धारण लिंग निर्धारण बताइए। लिंग निर्धारण बताइए, इस लाइन का मतलब है कि जो 44 प्लस एक्स वाई का 44 प्लस एक्स एक्स से जब हम क्रॉस कराएंगे तो इनकी जो संतानें उत्पन्न होंगी वो डॉटर होंगी या सन, ठीक। इसका मतलब ये होता है लिंग धारण निर्धारण बताइए, ठीक। तो हमने लिख दिया एक जगह, आपको कैसे करना है ये, आपको लिख देना है मेल, इधर लिखना है फीमेल, ओके। अब जो हमने इन्होंने दिया है क्वेश्चन में वो हम उतार देंगे, 44 प्लस एक्स वाई, इधर 44 प्लस एक्स एक्स, ठीक। 44 को हम आधा करें तो कितना होगा 22, तो ऐसा का हम आधा कर लेंगे 22x। जो हमें ऊपर देते हैं ये होता है जीनोटाइप और इनसे जो प्राप्त होते हैं वो होते हैं हमारे गैमेट्स, ठीक। तो 44 प्लस एक्स वाई, तो 44 का आधा कितना हुआ, 44 का आधा 22, तो 22x और 22y, तो आधा हो गया 22, तो एक 22 के साथ x और एक 22 के साथ हमने ले लिया है y, ठीक। तो 22x and 22y। अब आते हैं फीमेल पे, 44 का आधा फिर से 22, तो यहाँ पे एक्स एक्स था तो 22x and 22x। अब 22x की जब हमने क्रॉस कराया पहले ट्वेंटी टू एक्स के साथ। देखो आपको मैं एक बात बता देती हूँ, हर एक क्रॉस के लिए याद रखना कि आप ऐसे करते हैं तो आप कंफ्यूज मत हुआ करिए। देखो जो फर्स्ट गैमेट होता है, पहले फर्स्ट गैमेट का इन दोनों से क्रॉस कराते हैं, फिर दूसरे गैमेट का इन दोनों से क्रॉस कराते हैं। आपको ऐसे नहीं करना कि पहले इसका इससे क्रॉस करा दिया फिर इसका इससे, ये गलत हो जाएगा। पहले गैमेट का फीमेल के दोनों गैमेट से क्रॉस कराना होता है, फिर दूसरे मेल गैमेट का फीमेल के दोनों गैमेट से क्रॉस कराना होता है, ठीक। तो ट्वेंटी टू एक्स का क्रॉस कराया हमने ट्वेंटी टू एक्स से, तो twenty two plus twenty two forty four और एक्स और एक्स तो फोर्टी फोर एक्स एक्स, ठीक। एक बार हो गया। फिर ट्वेंटी टू एक्स का क्रॉस किससे कराया हमने, देखो कराया ट्वेंटी टू एक्स से, तो twenty two plus twenty two forty four और एक्स और एक्स फिर से एक्स एक्स, ठीक। फिर ट्वेंटी टू वाई का क्रॉस किससे कराया, ट्वेंटी टू एक्स से, तो twenty two plus twenty two forty four, लेकिन अब की बार एक वाई है एक एक्स है, तो हम लिखेंगे फोर्टी फोर एक्स वाई। उसके बाद ट्वेंटी टू वाई का क्रॉस किससे कराया, ट्वेंटी टू एक्स से, twenty two plus twenty two forty four, forty four X Y. तो फोर्ट आपको ये डिजिट पे ध्यान नहीं देना है, आपको सिर्फ ये गैमेट्स है ना एक्स एक्स, इन पे ध्यान देना है। तो फोर्टी फोर एक्स ये छुपा लिया मैंने। अब आपसे बोला है कि बताओ ये डॉटर है या सन है, तो एक्स एक्स आई वाई हम किसके लिए लेते हैं, डॉटर के लिए या फिर फीमेल के लिए, तो यहाँ पे हम लिखेंगे डॉटर, ठीक। X X daughter, X Y son, X Y son, okay. और याद रखना संतति में कभी भी फीमेल या मेल मत लिख के आना, जब उसने संतति पूछी है फिर संतान पूछी है तो वहाँ पे आप डॉटर एंड सन का यूज़ करेंगे, ठीक। तो एक्स एक्स डॉटर, तो इसमें हमें ये लाइन ज़रूर लिख के आनी है कि फिफ्टी परसेंट डॉटर होंगी व फिफ्टी परसेंट सन होंगे। फिफ्टी परसेंट कैसे, दो डॉटर हो गई फिफ्टी, ये ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट मानते हैं, तो दो डॉटर फिफ्टी परसेंट और टू सन फिफ्टी परसेंट, ठीक। तो फिफ्टी परसेंट डॉटर हो गए और फिफ्टी परसेंट क्या हो गए, सन हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरित क्रांति किसे कहते हैं तथा इसके जनक का नाम बताइए। तो हरित क्रांति थी क्या? तो भारत की जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ने लगी थी, जिससे सरकार के सामने सबसे बड़ा संकट था कि इस जनसंख्या के लिए खाद्य पदार्थ उपलब्ध कराना। तो भारत की जो जनसंख्या थी वो बहुत ज़्यादा तीव्र गति से बढ़ रही थी, तो सरकार के सामने सबसे बड़ा जो संकट था वो क्या था कि इतनी सारी जनसंख्या के लिए वो खाना कैसे उपलब्ध कराते। तो उच्च उत्पादकता वाली कुछ ऐसी फसलों की किस्में विकसित की गई जिससे खाद्य उत्पादन में बहुत अधिक वृद्धि हुई। तो जब संकट आया सरकार के सामने कि इतनी सारी जनसंख्या के लिए वो भोजन कैसे करें, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी, उच्च उत्पादकता वाली मतलब अच्छी क्वालिटी की कुछ ऐसी फसलें उगाई जिससे जो खाद्य पदार्थ प्राप्त हुआ वो बहुत ज़्यादा मात्रा में हुआ, कि जिससे खाद्य उत्पादन में बहुत अधिक वृद्धि हुई और इसे ही हरित क्रांति कहा। तो अगर आपसे वन मार्क्स में क्वेश्चन आएगा कि हरित क्रांति होता क्या है, तो उसमें आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने बहुत ईजी लैंग्वेज में बताया है कि जो भारत की जनसंख्या थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, तो सरकार के सामने सबसे बड़ा संकट क्या था कि इतने सारे लोगों के लिए वो भोजन का निर्माण कैसे करते या फिर कहाँ से लाते। तो उन्होंने कुछ उच्च उत्पादकता, मतलब उच्च उच्च उत्पादकता मीन्स है अच्छी क्वालिटी की कुछ ऐसी फसलें उगाई जिससे जो खाद्य पदार्थ था वो बहुत अधिक प्राप्त हुआ और इसे ही हरित क्रांति कहा। हरित क्रांति गेहूं चावल के उत्पाद से संबंधित संबंधित है। वन मार्क में क्वेश्चन आ जाता है कि हरित क्रांति किससे संबंधित है या फिर हरित क्रांति में कौन सी फसलों उगाई गई, तो गेहूं और चावल की के उत्पादन से संबंधित है। Doctor N E Borlaug, N E Borlaug को हरित क्रांति का जनक माता माना जाता है। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइन है। आपका क्वेश्चन आएगा कि हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है, तो डॉक्टर एन ई बोरलॉग को हरित क्रांति का जनक माना जाता है। और एक क्वेश्चन और आता है कि भारत का हरित क्रांति जनक किसे कहते हैं। ये तो हो गया हरित क्रांति का जनक, लेकिन भारत में कौन है हरित क्रांति का जनक, तो डॉक्टर एन एस स्वामीनाथन। मैंने हिंदी में भी लिख दिया है स्वामीनाथन। डॉक्टर एन एस स्वामीनाथन को भारत का हरित क्रांति जनक माना जाता है। तो अगर आपका क्वेश्चन अगर भारत का नाम दिया हुआ है तो आपको लिखना है डॉक्टर एन एस स्वामीनाथन, लेकिन भारत का नाम नहीं है तो आपको लिख के आना है डॉक्टर एनी बोरलॉग। ठीक है, तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। Thank you for watching.